आत्मा निर्भाद भारत अभ्यान की सुरुवा थी प्रदान मंत्री गरीब कल्यान योजना से हुई थी और मुझे बराबर याद है कि जब शुरू में हमने गरीबों के लिए इतनी योजना ये लाए तो चारे तरप चिलना हट शुरू हुई थी उद्योगों का क्या इंकट में गरीब का हाथ पकड़ना प्राक्मिक्ता थे मेरी हमने सबसे पहले गरीबों पर बढ़ दिया था इस योजना पर कुछी सब्ता के भीतर करीब करीब पौने दो लाग करोड रुपे खर्च किये गए इन तीन महिनों में असी करोड गरीबों की थाली तक राशन दाल पहुँचाने का काम हुआ राशन के साथ साथ उन्हें गैस सिलिंडर भी मुप्त दिये गए इसी तरह बीस करोड गरीब माताओं बहनों के जनदन खातों में दस हजार करोड रुपे से अधिक सीधे प्रांस्पर किये गए गरीब बुजूर्ग माताओं बहनों और दिव्यांग सात्यों के लिए खातों में भेजी गई थोचिए अगर गर गर जाकर आपके जन दन खाते न खुलवाए गए होते मोबाइल से इन खातों और आधारकार को जोड़ा नहीं होता तो यह संभव होता क्या इतने कम समय में रुपिय योजनाय पहुंचती क्या और पहले का समय तो आपको भी या क्या होता था पैसे उपर से चलता था तो आपके नाम से ही चलता था लेकिन न कभी वो आप तक पहुंचता था न कभी वो पैसा आपका होता था पता नहीं कहां चला जाता था कहां गायब हो जाता था अब यह सब बदल रहा है आपको सरकारी दुकान से अनाज की दिक्कत न हो इसके लिए एक देश एक राशनकार योजना भी चुरूर की गई है यानि कि अब हमारे गरीब भाई बहें एक ही राशनकार पर देश के किसी भी राज्य में किसी भी शहर में अगर उनको वहां जरुवत है तो वहां भी राशन ले सकेंगे हाथियों आत्मा निर्भर भारत के लिए आत्मा निर्भर किसान भी उतना ही महत्पून है लेकिन इतने वर्षों से हमारे देश में किर्शी और किसान को बेवज़े के नियमों और कानूनों से बांद कर रखा गया था आप सब किसान साथी जो सब मेरे में सामने बैठे हैं आप तो खुद ही इतने सालों से इस बेवसी को मैसूस कर रहे होगे किसान अपनी फसल कहां बेचे सकता है अपनी फसल को स्टोर कर सकता है या नहीं कर सकता है ये भी तै करने का अधिकार किसान को नहीं दिया गया था इस तरह के बेद्भाव वाले कानूनों को हमने दो सप्ता पहले खत्प कर दिया है अब आप कहां फ़सल बेचेंगे ये सरकार ताय नहीं करेगी पाबू लोग अधिकारी लोग ताय नहीं करेंगे बलकि आप मेरा किसान खुद ताय करेगा अब किसान अपने राज के महार भी अपनी फ़सल बेच सकता है और किसी भी बाजार में बेच सकता है अब आप अपनी उपज का अच्छा दाम देने वाले व्यापारियों से कम्पनियों से सीधे जुड़ सकते हैं उन्हें सीधे अपनी फसल बेच सकते हैं पहले जो कानून फसल के स्टॉक करने पर रोक लगाता था अब उस कानून में भी परिवर्तन कर दिया गया है साथियों आत्म निर्भर्ध भारत पैकेज में किसानों की फसल रखने के लिए कोल्ड स्टोरेज बने किसानों को सीधे बाजार से जोड़ा जाए इसके लिए भी एक लाग करोड के निवेश की गोश्णा की गई है जब किसान बाजार से जुड़ेगा तो अपनी फसल को जादा दामों पर बेचने के रास्ते भी खुलेंगे आपने आत्मंदिर भर भारत अभ्यान के तहट एक और फैसले के बारे में भी सुना होगा आपके गावों के पास कस्बों और छोटे शहरों में स्थानिये उपज से अलग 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 उत्पाद बने पैकिंग वाली चीजें बने इसके लिए उद्योग समूब बनवाएं गयाएंगे इसका बहुत बड़ालाब किसानों को होने जा रहा है अब जैसे खगड़िया में मक्का की फदल कितनी अच्छी होती है लेकिन अगर किसान मक्के के उत्पाद बनाने वाली कंपनियों से सीधा जुड़ जाएं खगड़िया की मक्का के लोकल प्रोड़क्त तयार हो तो कित तना फाइदा होगा इसी तरह